हेलो फ्रेंज आज मैं आपको सेंट ओफ ओफ ओमन ये 1992 की मुवी एक्स्ट्रेंग करने वाला हूँ इसके आम डिपरेटिंग 8 आउट ओफ 10 है यानि के बहुत ही सही मुवी है इस मुवी में एक ओल करना मरना चाता है पर इसके मरने से पहले बहुत सारी विशेश होती है ये विश कंपलेट करने में एक स्टूरेंट उससे हल्प करता है यही इस मुवी की स्टोरी लाइन है तो डारेकली शुरू करते है Movie start होती है और हमें बड़ी सी एक school दिखाई गई है यह parent नाम की school है और यह बहुत ही famous है यहां बहुत scholar लेट के पड़ते है यहां हमें हमारा main character दिखता है इसका नाम Charlie होता है यह जो week होता है यह Thanksgiving का week होता है और सब students अपने घर जाने वाले होते है इसके बाद कुछ बिखड़े हुए बच्चे school के बाहर हमें दिखते है उनका जो principal होता है यह एक नई कार में आता है इससे हो जनने लग जाते है क्योंकि management ने इसने अपना job अच्छे से किया है इसी वज़े से उसे एक कार दी है यह सब लड़के अपने principal को hit करते है यह सब आप plan बना रहे होते है इनने skiing के लिए इस Thanksgiving पर जाना होता है जब Charlie school से बाहर आता है तो इससे भी बात करने लग जाते है इन लड़कों में से सबसे बिगड़ा हुआ हैरिच होता है यह इससे कहता है कि तुम्हें हमारे साथ skiing आ सकते हो चारली को जब वह वहाँ जाने का rate बताता है तो चारली इससे लिए मना कर देता है चारली एक पूर background चाता है उसके पास इतने पैसे नहीं होते Thanksgiving आने से पहले जो छुट्टिया होती है इसमें वो जॉब करने वाले है उससे जो पैसे आएंगे इसे वो अपने घर जा सकता है चारली इन सब को मना करकर आगे चला जाता है चारली फिर अपनी जॉब interview के लिए एक घर में आ जाता है यहाँ जो लेडी रहती है उसके old father होते है यही हमारे करनल है यह जो लेडी है यह अपने husband के साथ जरा thanks you in पर बाहर जाने वाली है पर इसके जो father है यह आने रहे तो इसके father का ख्याल रखने के लिए चारली को है job दिया जा रहा होता है वो अंदर जाने से पहली उसे गय देती है कि वो जादा कुछ question पुछे तो ignore कर देना अब हमें करनल के पास Charlie दिखता है करनल जो है यह बहुती straightforward, rude, womanizer इस थरा का character हमें दिखाएगा है जो लेडी होती है यह Charlie को उसने पहले ही बोला होता है कि इससे sir मत बुलाना पर Charlie जब घर में जाता है उसे उसका नाम पुच्छा जाता है तो यह sir बोलता है तो फिर करनल उस पर छीर जाता है कहता है कि मुझे कभी भी sir मत बुलाना उसे करनल या Frank इसमें से कोई भी बुला सकता है करनल फ्रांक जब Charlie को देखता है तो उसे guess करने लग जाता है उसे बता चल जाता है कि पूर फैमिलिस जाता है यह जम्शन करता है और उसकी इंसल्ट करता है Charlie बताता है कि मेरी मदर convenience store चलाती है वो फिर उसे पूछता है कि तुम इस गाव में क्या कर रहे हो उसे बताता है कि वो बेर्ड में जाता है फ्रैंक उसे बोलता है कि तुम इसे अफोर्ड कैसे कर सकते हो तुमारे mother और father तो efforts लेते ही है फिर भी तुम कैसे इसे अफोर्ड कर पाते हो Charlie एक special scholarship जीता हुआ होता है फ्रैंक की granddaughter खेलते खेलते वहाँ आती है फ्रैंक उसे भी चिला कर कहीं दूर खेलने के लिए कहता है उसके grandson granddaughter होते है पर फिर भी उनसे वो प्यार नहीं करता Charlie जब बोल रहा होता है कि कैसे हो यहाँ रहना अपोर्ड कर सकता है तो फ्रैंक बोल हो जाता है फ्रैंक केता है कि क्या तुम मुझे patronize करते हो यानि कि कितना struggle तुम कर रहे हो यह मुझे बता रहे हो यह army में करनल ही था तो कहता है कि तुमारे जैसे मैंने बहुत देखे है इन्हें मैं कड़ी punishment देता था यह कहकर उसे वो dismiss कर देता है Charlie फिल घर में जाता है Frank की जो बेटी होती है उससे मिलता है उसे कहता है कि बना interview अच्छा नहीं गया मुझे नहीं लगता मुझे जॉब मिल सकता है Frank की बेटी कहती है कि तुम ही तो इस interview के लिए आये हो तुमें इस जॉब लेना पड़ेगा 300 डॉलर्स हम तुमें देंगे यह बहुत ही easy job होगा वो कहता है कि easy job है ऐसा मुझे नहीं लग रहा फिर Frank की बेटी कहती है मुझे इस holiday की बहुत ही जरुरत है अज तुमें जॉब नहीं लोगे तो बहुत ही problem हो जाएगा वो फिर उससे confidence देती है वो कहती है Frank जरा tough लगता है पर जब विकेंड खतम हो जाएगा तब तुम अच्छे best friend बन जाओगे चारली को भी पैसो की जरुरत होती है फिर जॉब लेने के लिए वो ready हो जाता है चारली राद में लाइबरेरी में काम करता है लाइबरेरी में जो बिगड़े होए बच्चे थे उसमें से एक विली भी होता है विली रात तक इस लाइबरेरी में रुखता है और ये दोनों फिर बहार आते है जब ये अपने रूम तक जा रहे होते है तब जो बिगडे हुए दूसरे बच्चे थे इनको देखते है जो लैम्पोस्ट होता है इस और बड़ा सब बोलूम में लगा रहे होते है यह देखकर वीली हसने लग जाता है यह कुछ ना कुछ तो शरारत करेंगे यह देखकर उसे बहुत हैसी आती है तब ही उनके एक प्रोफेसर बहाती है यह इन सब को देख लेती है वीली इसको कवर करने की कोशिश करता है पर एक करने बाता नेक्स दिन स्कूल में जब प्रिंसिपल आता है तो लैम्पोस्ट के नीचे ही वो गाड़ी लगाता है यह जब गाड़ी लगाता है स्कूल का जो स्पिकर होता है वो बजने लग जाता है जो सहरारी दी लड़के थे यह कॉमेंटरी करने लग जाता है वो कहते हैं कि प्रिंसिपल ने मैनेजमेंट की चाटी है इसे वाज़े से इसको एक कार मिली है यह जब वो कहे रहे होते तो balloon फुला लेते हैं इस balloon पर principal का गंदा cartoon भी होता है यह देखकर principal चीट जाता है और इस balloon को phone नहीं एकोशिश करता है जब यह phone ता है तो इसमें बहुत ज़ारा paint होता है इस paint से यह car पुरी खराव हो जाती है इसके बाद हमें directly principal के office में विली और चार्ली यह दोनों दिखाए गए है टीचर ने इन दोनों को देख लिया था पर जो लड़के थे इन्हें वो देखनी पाई थी अब principal इन दोनों से पूछता है कि कल रात क्या हुआ था मुझे सब कुछ बताओ यह दोनों कहते हैं कि हम सही से देखनी पाए फिर विली को principal अपने office से निकाल देता है इसके बाद वो चार्ली से बात करने लग जाता है वो कहता है कि मुझे पता है कि तुम बहुत ही अच्छ लड़के हो principal फिर चार्ली को एक offer देता है वो कहता है हावर्ड में मैं एक लड़के को admission दिला सकता हूँ मैं आज साल एक लड़के को recommend करता हूँ और जिसके financial situation बहुत ही खराब होती है इसको मैं recommend करता हूँ इस साल वो चार्ली को recommend कर सकता है पर इसके पहले जिस लड़कों ने ये सब किया है इनके नाम उसे देने पड़ेंगे चार्ली अपने friends का नाम नहीं बता सकता क्योंकि उसे गलत लगता है इसलिए वो मना कर देता है प्रिंसिपल के लिए बहुत ही पसंडल होता है अपनी जो institute है इसकी respect, integrity ये खराब नहीं होने चाहिए इसलिए जो culprit से इन्हें उसे ढूड़ना ही है ये चार्ली को बोलता है ये में तुम्हें ज़रा time देता हो विकेंड पर सोचो और इसके बाद मुझे फिर से कहो चार्ली जब office से बाहर आता है वहाँ वीली भी होता है विली उसे कहता है कि ज़्यादा तुम tension मतलो हमें ज़्यादा वर्री करने के कोई भी ज़रूद नहीं है वो उसे कहता है कि principle जो है ये हमें तोड़ने के कोशिश कर रहा है पर हम टुटेंगे नहीं हम हमारे friends में जो किया है ये किसी को भी नहीं बताते नेकस दिन Charlie Frank के पास आता है Frank की जो डॉटर है अब वो यहां से जा रही है Frank Charlie को उसके कबड़े फोल्ड करने के लिए कहता है Charlie उसे पुछता है क्या हम कहां जा रहे है वो कहता है कि तुम तुमारा काम करो जादे कुछ सवाल मत पूछो Frank की बेटी फिलसे उसे मिलने आती है Frank Charlie से कहता है कि तीन बार मुझे मिल चुके है इसे मुझे छोड़ कर जाने का इतना क्यों डर लग रहा है Frank की बेटी उसे मिलती है और फिर चली जाती है जैसे Frank की बेटी वहां से चल जाती है तो Frank Ready हो जाता है Frank गर में टगरा जाता है तो Charlie उसका हाथ पकड़ लेता है Frank उसे पर चीड़ जाता है को कहता है कभी भी तुम मेरा हाथ नहीं पकड़ोगे मैं तुम्हारा हाथ पकड़ूँगा जब मुझे सहारी की जरूत पड़ेगे ये बहुत ही ज्यादा स्टिक्ट होता है बाहर फिर एक taxi आती है वो कहता है कि चलो अब हमें चलना है Charlie कहता है कि मुझे पता नहीं था कि हमें कहा जाना है Frank कहता है कि मेरे daughter तुमें कहना भूल कही है Charlie जब उसे पूछता है कि कहा जाना है तो कहता है कि हमें New York जाना है चार्लियू से कहता है कि मैं नुई यॉक नहीं जा सकता यह इसके लिए ज़रा ज़्यादा responsibility हो जाएगी इसके पीछे एक reason है फ्रैंक को ज़्यादा दीख नहीं बाता यह practically अंधा ही होता है एक अंध्या आदमी को नुई यॉक ले जाना यह बहुत गलत हो जाता है इसलिए यह मना कर रहा होता है फ्रैंक कहता है कि क्या तुम responsibility से डर रहे हो वो फिर उसे force करता है और लेकर ही जाता है फ्रैंक ने first class ticket book की होती है वो फिर plane में alcohol मंगवाता है जब उसे serve करने के लिए airostress आती है तो उसे खुश्बू से उसने जो send पहना है यह वो जान लेता है इसका नाम क्या होगा यह वो guess करता है और उसे नाम से पुकारता है चारली surprise हो जाता है वो बुशता है कि तुमने कैसे ही guess कर लिया फ्रैंक को लोगों के नाम या लोग कैसे है इसके बहुत जादा जानकरी होती है आक्सेंट यह OSS बनी है यह जहां रहती थी इससे मुझे पता चल गया कि इसका जनरल नेम यही हो सकता है चारली surprise होता है कि फ्रैंक इतना intelligent है चारली उसे पुशता है कि हम New York की जा रहे है फ्रैंक कहता है कि जब मुझे बताना होगा तब मैं तुम्हें बता दूँगा फ्रैंक अब AeroStays को फिर से बुलाना चाता है वो कहता है कि वोमन God ने सबसे अच्छी बनाई होई चीज जो होगी वो वोमन ही होगी वो कहता है कि वोमन के जो हेरोते हैं यही सबसे बढ़िया होते हैं उनके लिप्स जब हम इसे किस करते हैं तब डेजर्ट के बाहर हमें वाइन मिली है ऐसा लगता है वो बहुत ही औरतों की तारिफ करता है चारली कहता है कि तुम्हें तो बहुत ही ज़ादा औरते पसंद है नियॉयोक में आने के बाद एक फाइस्टर होडल में आते हैं यहाँ बहुत सारी अलकॉल होती है फ्रैंक को यह सुनकर अच्छा लगता है और कौन-कौन से ब्रैंड है यह वो चारली से पूछता है चारली फिल एक कॉल लगता है वो आपने लिए एक लिमो बुक करता है एक बड़े से ओडल में जाकर वो डिनर करने वाले होते है चारली फ्रैंक से कहता है कि यह सब तुम क्या कर रहे हो मैं तुम्हारे साथ डिनर नहीं कर सकता मुझे फिर से घर जाना पड़ेगा फ्राइंक कहता है कि तुम मेरे साथ आयो मैं तुम्हें बिना खाये पिया नहीं छोड़ सकता तुम्हारे जो फ्लाइट है ये 10 बजे है तब तक तुम क्या करोगे हम जाकर खाना खाकर आ सकते है चारली भी अब इसके लिए मान जाता है जब ये लिमो में होते है तो लिमो का जो ड्राइवर होता है उसे फ्राइंक सवाल करने लग जाता है उसे कहता है क्या तुम किसी एसकोर्ट को जानते हो ये ड्राइवर कहता है कि मेभी तो फ्राइंक कहता है कि मुझे टॉप क्लास एसकोर्ट शेही है यह driver कहता है कि मैं कुछ आरेंच कर सकता हूँ यह जब car में होते है Frank को लगता है कि Charlie जड़ा uncomfortable है उसे बोलता है कि कुछ ना कुछ तो तुम सोच रहे हो मुझे बता दो कि क्या तुम सोच रहे हो फिर Charlie उसके school में जो भी incident हुआ है यह सब उसे बताता है Frank उसे पुछता है कि यह जो विली है इसके father reach होंगे Frank उसे कहता है कि वो reach है और तुम poor हो इसमें ज़्यादा सोचने कि कोई भी ज़रूद नहीं है जब यह hotel में आते तब Charlie उसे पुछता है कि इतना ज़्यादा बड़ा hotel तुम कैसे अवोड कर सकते हो Frank कहता है कि मेरे जो pension में किरा थी यह सब मैंने स्योग करकर रखी है Charlie फिर उसे पुछता है कि तुम्हारा प्लैन क्या है तुम क्या करने वाले हो Frank कहता है कि मेरे कुछ list है जो मैं complete करना चाता हूँ एक अच्छा सा dinner में करना चाता हूँ इसलिए यह होटेल में आये है इसके ब्रदर के साथ फैमिली थैंक्सगिमिन वो करना चाता है एक औरत के साथ तो सोना चाता है और यह सब हो जाने के बाद वो अपने आपको मार देने वाला है यह वो चारली को बताता है चारली सब्राइस चो जाता है उसे धक्का लगता है उसे बोलता है कि यह तुम क्या बोल रहे हो फ्रैंक फिर से उसे कहता है कि मैं अपने आपको मार देने वाला हूँ यह फिर डिनर कर दे फ्रैंक फिर चारली से कहता है कि तुम्हारी जो फ्राइट है यह आप मिस हो चुकी है जो actual time था वो 9 बजे का था पर इसने 10 बजे बोला था उसे कहता है कि कल मुझे तुम्हारी जरूरत पढ़ने वाली है तुम्हें यहां रुखना चाहिए तोस्तों के लिए एक दिन क्या होता है चारली भी मान जाता है निक जिन जब सुबा होती है तो फ्रैंक अपने के लिए पूरा मजा वह ले रहा होता है चारली को अपने फ्रेंड विली को कॉल करना होता है तो प्राइवेट रूम में जाकर बात करना चाता है पर फ्रैंक उसे बता देता है कि मेरे रूम में तुम्हें नहीं जाना है तुम जो भी करोगे इसी रूम में करोगे फ्रैंक को सुनन करने वाले है जब एक कॉल खतम हो जाता है तो फ्रैंक चारली से कहता है यह तुम पोर हो और वो रीच है वो रीच का कुछ ही बिगार नहीं सकते पर तुम्हारा बहुत कुछ बिगार सकते जो इन्हें पता करना है यह पता करकर ही रहेंगे और तुम्हें इन्हें बता देना चाहिए यह जो तुम्हारा फ्रेंड विली है इसके फादर को खुषना कुछ तो पता ही चल जाएगा और इसके बाद विली ही सब कुछ बता देगा इसमें तुम्हारा ही सबसे ज़्यादा नुक्सान हो जाएगा आज थैंक्सगिविन है तो फ्रैंक का जो ब्रदर है उसके केर करने के लिए आया हुआ है फ्रैंक सुजाइड करने वाला था इसलिए फ्रैंक के ब्रदर को यह कहता है कि यह बहुत ही लोनली है फ्रैंक का ब्रदर कहता है कि तुम तो अपने घर लेकर जाते मेरे घर क्यों इससे लेकर आया हो यह फ्रैंक सुन लेता है फ्रैंक और उ पता है, फ्रैंक अपने नेफियू के इंसल्ट करने के लिए कहता है, कि तुम्हारी जो वाइफ है, यह अनसाटिस्पाइड है, तुम इसका अच्छे से खायाल रखो, नेफियू फिर चीर जाता है, कि तुम बहुत ही इन्रस्पॉंसिव है लो, फ्रैंक ने अपने आइसाइ चली गई, इसने सब को बताया, कि इसने जो पीन है, वो आंदर ही डाल कर रखी थी, पर इससे कुछ फरक नहीं पड़ा, फ्रैंक उस पर बहुत ही चीर जाता है, उसका गला पकड़ लेता है, अपने ब्रदर से बात करकर, वहाँ से फ्रैंक चला जाता है, नेक जिना में द लेकर डर गया होता है, फ्रैंक अपने आपको मार सकता है, इससा उसे लगता है, फ्रैंक को अभी भी कुछ चीज़े करने होती है, तो फ्रैंक चारली को कहता है, कि और एक दिन तुम रुख जाओ, चारली कहता है, कि मैं यह रुख सकता हो, पर तुम्हारी जो गन है, यह मुझे देनी पड़ेगी फ्रैंक कैता है कि मैं कर्नल थानल आちゃा मैं कभी भी самой और आम किसी कोब ने देता चारली मारने रहो था तो उससे सिर्फ गोलिया देदेता चारली जो वहाँ से विट्टी में घुमते हैं। फ्रांक शेविंग एक्रा करता है। जब रस्ते से चल रहे होते हैं। तो फ्रांक उससे बुछता है। कि और भी तुम्हें कुछ चीज़ खाये जा रही है। मुझे तुम्हें यह बता तो। चार्ली कहता है कि मुझे ब्राइब दी गई थी। मैं अगर हा के देता तो मैं हरवर्ड में जा सकता हूँ। फ्रांक कहता है कि तुम्हें यह ले लनी चाहिए। तुम्हें जो फ्रेंड यह बहुत दिरीच है। उसके फादर उसे बाहर डाल सकते हैं। पर तुम्हें कोई भी हेल्प नहीं करने वाला। तुम्हें जांस मिल रहा है तो तुम्हें यह ले लेना चाहिए। चार्ली उससे कहता है कि मैं नहीं करने वाला। फ्रांक को उसे पुछता है क्यों नहीं करने वाले। चार्ली कहता है कि यह गलत है। मेरे friends के बारे में ऐसा हमें नहीं बता सकता Frank केता है कि अगर तुम ऐसा सोच रहे होगे तो इस world में तुम बहुत जादो तकलिफ होने वाली है ये दोनों फिर डिनर करने के लिए और एक बड़े से hotel में आ जाते है वो और Frank को एक smell आती है वो भुशता है कि ये smell कहा से आ रही है एक लड़की बेटी हुए होती है चारली इसकी location उसे बताता है फिर Frank उट जाता है और लड़की के बास जाकर वो दोनों बेट जाते है ये अकेली होती है और Frank को लगता है कि इसे company की ज़रूरत है जब वो उससे बुशता है तो ये लड़की कहती है कि मेरा जो boyfriend है कि अभी अभी आने वाला है Frank कहता है कि तब तक हम तुमें company दे सकते है Frank उससे बुशता है कि या dance चल रहा है तुम क्यों dance नहीं करे वो अखेती कि मेरा जो boyfriend ने उसे dance करना नहीं अच्छा लगता Frank कहता है कि तुम मेरे साथ dance कर सकती हो वो जड़ा hesitate कर रही होती है Frank फिर उससे confidence देता है और ये दोनों dance करने लग जाते है ये दोनों बहुत ही enjoyable dance करते है और फिर से table पर आकर बेट जाते है इस लड़की का फिर boyfriend बहाता है और इन दोनों को city में जाना होता है इन दोनों का जो बील होता है ये Frank insistर ता है कि वो पे कर दे Frank और Charlie रात में अपनी निमो में एक जगा आते है एक hotel होता है Frank ने अपने driver को बोला था कि उसे escort की जरूरत है ये इसकी पास अब आ चुका है चारली गाड़ी में रुखता है और Frank इस ओरत के साथ सोने के लिए जाता है Frank जब गाड़ी में से अपने friend को call लगाता है तो उसे पता चलता है कि विले ने अपने father को बता दिया है वो अपने father को नहीं बताने वाला था जैसे Frank ने कहाता वेसे ही सब कुछ हो रहा है जब रात हो जाती है तो Frank वापस आ जाता है और होटेल में आ जाते है निगस दिन सुबा जब होती है तो Frank बहुत ही ठक चुका होता है उसे कुछ भी करने का मन नहीं कर रहा होता चारली को लगता है कि अफे सुसाइड कर सकता है इसलिए उसे चीरलेप करने के कोशिश करता है वो कहता है कि हम नियॉयॉक में कुछ करते है कही हम जा सकते है ड्राइव के लिए हम जा सकते है जब Frank ड्राइव का नाम सुनता है तब उसे फिर से उमीद आ जाती है Frank को दुनिया में दो ही चीज़े अच्छी लगती है एक ही वूमन और दूसरी फरारी इसे फरारी ड्राइव करने के बहुत ही इच्छा होती है ये दोनों फिर फरारी के शॉप में आ जाते है ये गाड़ी लेकर टेस ड्राइव करना चाते है पर जो सेल्समेन होता है ये उन्हें मना कर देता है वो कहता है कि ये बहुत ही जादा कॉसली है अगर इसको कुछ हो गया तो हम इसे अफोर्ड नहीं कर पाएंगे फराइव बहुत ही पस्पेस्वी होता है और जो सेल्समेन होता है इसे वो ब्राइब देतेता है 2000 डॉलर से देतेता है वो इसके बाद ये ड्राइव करने के लिए गाड़ी को बाहर लेकर जाते है चारली ये गाड़ी बहुत ही स्लोली स्लोली चाहरा होता है तोड़ी देर बाद एक सुमसान जगा पर वो आ जाते है और अब फ्रैंक गाड़ी चलाना चाता है फ्रैंक को कुछ दिख नहीं पाता तो चारली को बहुत ही डर लग रहा होता है फ्रैंक को कुछ वे फरक नहीं पड़ता और इस गाड़ी का जो मशीन है इसको उसे फिल करना होता है वो बहुत ही जोर से गाड़ी चलाता है डिफ्टिंग भी इस करियों में वो करता है एक पुलिस ओफिसर इनको देख लेता है और पुलोवर करता है फ्रैंक जोता है इसे आई कॉन्टेक नहीं बनाता क्यूंकि एक करनल है उसका रिस्प्क करता है एक टेस्ट ट्रैक हो जाने के बाद फ्रैंक बहुत ही thin तक जाता है चारली फिर उसे होटेल में लेकर आता है चारली को कहता है कि मुझे सिगार चाहिए इस सिगार लाने के लिए एक बहुत ही दूर के स्टोर पर उसे वो भेज रहा होता है चारली जब नीचे जाता है तब उसे पता चलता है कि कुछ ना कुछ तो कर बड़े वो फिर से होटेल रूम में आ जाता है जब वो रूम में देखता है तो करनल ने अपने जो यूनिफॉर में वो पहन लिये उसके पास गने उसमें बुलेट से और वो अप खुद कुछ ही करने वाला है चारली उसे रोकता है वो कहता है कि मैं तुम्हें ये करने नहीं दे सकता करनल कहता है कि यह मैं करने वाला हूँ, तो मुझे रोक नहीं सकते अगर तुम यहां रुके, तो मैं तुम्हें भी मार दूँगा और अपने आपको भी मार दूँगा चारली उसे कहता है कि प्लीज यह गन रख दो, तुम पेन में हो फ्रांक कहता है कि तुम्हें क्या पता कि पेन क्या होता है फ्रांक कहता है कि मैं तुम्हें मार दूंगा वैसे भी तुम्हारी लाइफ खतम हो चुकी है इसके बाद तुम्हारा करियर ओवर हो जाएगा जैसे तुम्हारे पैरेंस जीते थे वैसे तुम्हें जीना पड़ेगा क्योंकि तुम अच्छे से स्कूलिंग अफोर्ड नहीं कर पाऊंगे चारली अभी भी मानने रहा था करनल से वो गन जिन लेता है ये दोनों जगणने लग जाते है करनल फिर से अपनी गन ले लेता है करनल उससे कहता है कि अब मैं तुम्हें मात देने वाला हूँ वो काउंट करने लग जाता है चारली कहता है कि वेसे भी मेरे लाइफ ओवर ही है अभी अभी तो तुमने कहा है करनल फिर कहता है ये मुझे डाउट है कि मुझे एक करना चाहिए या नहीं और फिर वो गन रख देता है फ्रैंक फिर चार्ली से ड्रिंग मांगता है और ये दोनों काउच में बैट जाते है फ्रैंक कहता है कि इतने साल मैं ये सब जीता रहा मेरा एक ही गोल था कि मुझे भी एक company चाहिए थी जैसे wife होती है उसी तरह से compassionate उसे कोई चाहिए था चार्ली कहता है कि तुम अभी भी वो सब पास सकते हो चार्ली उसे मजाग मजाग में कहता है कि तुम compassionate हो तुम easy हो तुमारे पास रहना बहुत ही fun है और तुम जब travel करते हो तो बहुत ही fun बन जाते हो Frank भी यह मजाग में लेता है Frank उसे पुछता है क्या तुम मेरी मजाग उड़ा रहे हो फिर यह दोनों इसमें हसने लग जाते है अब इनका फिर से घर जाने का time आ जाता है जब एक कार में होते है तब चारली को call आता है उसके जो principal थे उसने यहने call किया होता है जब एक घर जाएगा तो एक बड़ी सी meeting होने वाली होती है इसमें यह जो सब incident हुआ है इसके बारे में hearing होने वाली होती है चारली को उसके school में फ्राइंग छोड़ देता है जाते हो उसके कर जाता है कि मैं ठीक हूँ कोई problem नहीं है चारली को जो face है वो फिल करता है वो कैसे दिखता है यह उससे पता करना होता है जो hearing थी है वो अब start हो जाती है चारली यहाँ बेठा हुआ होता है विली जो था उसके parents भी यहाँ आय हुए है प्रिंसिपल है फिर room address करने लग जाता है वो कैता है कि हमारे जो institute है इसकी integrity का है सवाल है इसलिए बहुत strictly एक community के सामने इसा of facts डाल रहा होता है यह फिर विली को pressurize करता है वो कैता है कि जो भी सब हुआ था यह मुझे clear cut बता हो विली कहता है कि मेरे contact lenses जो थे वो on नहीं थे मैं खुझी बता नहीं सकता उसे बहुत ज़ादा pressurize करने के बाद अपने friends के नाम वो बता देता है अब यह चारली से question पूछने वाले होते है तो यह वहाँ Frank आ जाता है यह Frank से पूछता है कि तुम कोन हो Frank केता है कि इसके parent यहाँ आनी पाए मैं उनका अच्छा सा friend हूँ मैं इसके parents की भिहाब में यहाँ बैटने वाला हूँ फ्रिंसिपल फिर चारली से question पूछता है उससे पूछता है कि तुम्हारे तो eyesight सही है तुम बता सकते हो कि यह चार लोग थे या नहीं थे चारली केता है कि मुझे ज़्यादा clear नहीं है मैं कुछ देखने पाया उससे फिर से एक chance देता है पर चारली कुछ बता था नहीं फिर यह जो प्रिंसिपल होता है कमिंटी को कहता है कि जो ब्ली था इसने कॉन्टाइ lenz नहीं पिने थे उसे हम कुछ बुलवा नहीं सकते है पर यह जो चारली है इसने है सब कुछ देखा था यह बिखचुका है इसलिए हम इस पर बहलो नहीं कर सकते है हमारे इंस्ट्यूट में हम इसे रहने नहीं दे सकते है इसे हमें expel कर देना चाहिए Frank फिर यहाँ बोलने लग जाता है वो कहता है कि तुम ऐसा कैसे कर सकते हो जो actual culprit है उन्हें छोड़ कर दे रहे हो और इसे तुम सजा दे रहे हो और इसने ऐसा किया भी क्या है उसके friends के लिए cover कर रहा था इसके पास integrity है इसकी integrity है maintain कर रहा था इसे बोलने के लिए बोलकर तुम इसे स्नीच बना रहे हो इस institute में तुम सब लोग को स्नीच बना रहे हो इसे तुम real world में कैसे जी पाऊगे को भी तुमारे सामने अगर मुश्किल आ जाए तुम इसे डर कर भाग जाओगे जो Charlie इसमें integrity है और किसी भी चीज़ के सामने ये डर कर भागेगा नहीं लाइफ में यही जादा important है Charlie जैसे लड़कों को तुमें protect करना चाहिए उसे institute से नहीं निकाल देना चाहिए एक दिन आएगा जब institute को Charlie proud बनाएगा जब Frank अपनी speech कतम करता है तो committee भी decide करती है कि Charlie को कुछ भी होना नहीं चाहिए Charlie और Frank को बहुत ही खुश होती है इस institute में एक teacher होती है जो भी Frank की एच की होती है उसके पास आती है उसकी praise करती है Frank उसे directly बूश लेता है कि क्या तुमारी शादी हो चुकी है यह कुछ भी नहीं बोलती यह दोनों एक दूसरे से flood करने लग जाते है और यह date पर जाने वाले होते है Charlie Frank की घर उसे छोड़ने के लिए आता है जिस लिमो में वो आया था वो इस लिमो के driver को बहुत सारे पैसे वो दे देता है अपनी जो life है इसा वो अब better बनाना चाता है Charlie भी देखकर खुश होता है और यह movie खतम हो जाती है Frank suicidal था उसके life बहुत ही खराब हो चुकी थी पर अपनी life बदलने के लिए कभी भी लेट नहीं हुआ होता कभी भी अपनी relationship पर काम कर सकते हो और सही से decisions ले सकते हो Frank ने अपनी life सही करने के लिए पहले कदम तो ले लिए है उसकी जो Charlie के साथ relationship है यह भी अब eternal हो चुकी है यह beautiful movie एक अच्छे message के साथ यहाँ खतम हो जाती है अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगाओगा तो प्लीज इस वीडियो को like कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आता रहे तो तो प्लीज इस channel को subscribe कर दीजे और bell notification icon भी दबा दीजेगा हम फिर से मिलेंगे और एक movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिया